शादी करना क्यों जरुद्र होता है? कहा जाता है कि इस तरीक की सपलदा के पीज़े पूरुष्ट और पूरुष्ट की इस तरीक का हाथ होता है बहले ही आप अकीली इस दुनिया में हर समस्तेयों को हट्टा कर एक मुकाम हासिल क्यों न कर लो लेकिन जब बात आती है खुश्य बाटने की तो परिवार की नजर आती है शादी करने के आपको जीवन बर के लिए एक विक्ति का साथ मिल जाता है साथ या अवन पेक्षित भावना के प्रदान करने वाले व्यक्ति की जरूरत होती है शादी के बाद जिंदे की बोज नहीं लगते और नहीं बेवज़ा निराशा पाइदा होती है संसार में कई विक्ति अकिला न रहे सके इसलिए स्त्री और पुरुष को बनाया गया ताकि वे शादी से सबंद में बंद कर अपने जीवन को डोर को आगे खी सके एक लंबा जीवन बिताने के लिए शादी की महत उपुर्ण होती है प्रकुरुद के बनाया नियम के अनुसा स्त्री को पुरुष को और पुरुष को स्त्री के प्यार की जरूर दोते है बिना प्यार की वज़े से कई बार मांसिक बिमर का शिकार हो जाता है इसलिए हेल्थ के लिहाद से शादी बहुत जरूर होती है हम जीवन में कई चीजों अक्सर दूसरे से सिते हैं अगर आप एक छट के ने जट जिनके साथ लंबे समय तक रहे हैं उससे सबसे ज़्यादा सकते हैं शादी करना इसलिए ज़रू है क्योंकि विक्ती जीवन बर लापरवाना बना रहे हैं और उसे अपनी जीवन में बदलाव लाने से सेटल होने और एक नए जीवन की शुरूआत करने के लिए शादी बहुत जरूर होते हैं अपने खुश्य और अपना गम बाटने एक फ्रेश होने के लिए जीवन सद्धी की जरूरत होते हैं जो बिना किसी शिकायत और वहाने की आपके बातों को इंसानियत में सुन सके एक हिल्दी शादी शुदा रिस्तिस्त्री और पूरुष दोने जीवन को बदलाव देता है वहाईत लोगों को डिप्रेशन की चिंता तना और अन्यमानसिक समस्ता बहुत कम होते हैं शादी शुदा लोग सिंगल लोगों की अपेक्षा नकारत मक्सों से बहुत कम ग्रसित होते हैं और पार्टनर के स्वयोक से जीवन में भगति करते हैं आखिर आपको क्या लगता है शादी करना बज़रू है कमेंट में ज़रू बताए और इसे इनपर मेंट वीडियो के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करना आप लेगा मिलते हैं अगली वीडियो